तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले तीन ड्रीम इलेवन की winning teams, fan code E C S T ten Barcelona की जो मैच है RIW versus ALY के बीच की मैच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया था, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, नीचे आपको क्रिएट अ टीम का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे भी जाके आप क्लिक करके एक टीम बना सकते हैं। या फिर अगर आप मल्टीपल टीम बनाना चाहते हैं तो my team पर जाके अगर क्रिएट अ टीम पर क्लिक करेंगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा आसानी हो सकती है। और वहीं पर मैंने आप देख सकते हैं तीन टीम्स बना के रखी है, जिसको मैं my team पर जाके एक एक करके आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा कि किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं, ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों फिर से एक बार वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको चलता लेके चलता हूँ my team पर और पहली टीम को आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले अगर देखेंगे तो दो कीपर है यहाँ पर, एम अली और एम मसूद। अगर देखें तो एम अली का परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, लेकिन मसूद का परफॉर्मेंस कंसिस्टेंसी थोड़ी ज़्यादा अच्छी है। हाँ, कम पॉइंट ज़रूर दिए है, लेकिन परफॉर्मेंस दोनों का अच्छा खासा रहा है। बैटिंग की बात करें तो मैं चार बल्लेबाज पहले ही ले लेने वाला हूँ। यहाँ पे एस नज़ीर को लूँगा, के सिंह को लूँगा और यहाँ पे यू मुश्ताक को इस टीम में शामिल करूंगा और एच सालिक को भी इस टीम में शामिल करूंगा। तो इस तरह से चार बल्लेबाजों को मैं इस टीम में लेने वाला हूं। इसके अलावा भी कुछ और एक दो ऑप्शन है जिनको अगले दो टीमों में हम ज़रूर ट्राई करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी चलना है हमें ऑलराउंडर पर और ऑलरेडी चार बल्लेबाज ले चुके हैं तो, तो हम तीन ही ऑलराउंडर को यहाँ पे ले सकते हैं। तो पी धीमान को मैं इस टीम में लूँगा, टी यू आर रहमान को लूँगा और के सुभानी को भी इस टीम में मैं शामिल करूंगा। तो इस तरह से तीन ऐसे ऑलराउंडर मैंने ले लिए जो कि बैटिंग भी अच्छी कर रहे हैं, बॉलिंग भी अच्छी कर रहे हैं और आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। इसी वजह से इन तीनों को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे मैं आर वक्कार को कहीं पे भी नहीं छोड़ूंगा दोस्तों, आई अहमद को भी ज़रूर लूँगा और यहाँ पे एस जावेद को मैं इस टीम में शामिल करूँगा। तो इस तरह से तीन गेंदबाज भी मेरे पास हो चुके हैं। तो कुल मिला के कुल मिला के एक अच्छी खासी हमारी टीम बन चुकी है। और अब देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का ऑफकोर्स कैप्टन पी धीमान को बनाना ज़रूरी है। तेरह सौ इक्कीस पॉइंट दे चुके हैं, पैंसठ परसेंट लोगों ने कैप्टन बनाया। दोस्तों ये अच्छा खेले ना खेले हमें फ़ायदा ज़रूर होने वाला है, वो किस तरह से आगे ज़रूर बताऊँगा। लेकिन पहले बात करते हैं वाइस कैप्टन की। तो जावेद को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊँगा। चार पॉइंट अट्ठावन परसेंट ही लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन फिर भी हमें फ़ायदा करा के दे सकते हैं। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो आप देखेंगे कि मैंने कीपिंग में एम अली को लिया है, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो एस नाजिर है, उसके बाद यू मुश्ताक को लिया है, एस सालिक को, एच सालिक को ले रहा हूँ, के सिंह को ले रहा हूँ। चार अच्छे खासे बैट्समैन मैंने ले लिए। अगर बात करें तो टी यू आर रहमान को मैंने इस टीम में लिया है एज ऑलराउंडर, पी धीमान को भी रखा है और के सुभानी को भी इस टीम में लिया है। तो कुल मिला के तीन ऐसे ऑलराउंडर मैंने लिए जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको डबल पॉइंट दिला सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं। अगर बात करें गेंदबाजी की तो आई अहमद है मेरे पास, आर वक्कार है और एस जावेद है। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम है और अच्छी खासी टीम है। तो आपको ऑफकोर्स इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ही करना है। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इससे पहले ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा। एक नहीं मल्टीपल्स ग्रैंड लीग भी लगा सकते हैं, क्योंकि आपको पता पता है उनचास की रहती है, थर्टी थ्री की रहती है, और काफ़ी सारी ग्रैंड लीग्स रहती है यहाँ पर, जिसमें आप मल्टीपल टीम ग्रैंड लीग्स में अगर ये मेरी तीनों टीमें लगाते हैं तो आप ज़रूर कहीं ना कहीं जीत हासिल कर सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे पी धीमान को मैं इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूँ तेरह सौ इक्कीस पॉइंट उन्होंने दिए। ये परफॉर्म करे ना करे हमें फ़ायदा ज़रूर होने वाला है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों सोचिए अगर ये परफॉर्मेंस करते तो हमें तो फ़ायदा होने वाला, लेकिन अगर परफॉर्मेंस नहीं भी करते तो 65, जी हाँ दोस्तों 65% लोगों ने इनको कप्तान बनाया, तो इन सबको नुकसान होने वाला है, तो हमें ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। इससे उल्टा अगर हमारा वाइस कैप्टन जो है यहाँ पे एस जावेद, इनको काफ़ी कम लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया, चार पॉइंट अट्ठावन परसेंट ही लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। अगर ये चल जाते हैं तो इन पाँच परसेंट लोगों को ही फ़ायदा होने वाला है, जिसमें से हम ज़रूर रहने वाले। तो इसीलिए यहाँ पर पी धीमान चले या ना चले कोई हमें नुकसान या फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन एस जावेद अगर चल जाते हैं तो हमें ऑफकोर्स ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। कुल मिला के टीम तो अच्छी खासी बनी है। दोस्तों फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करनी ही है, स्मॉल लीग के लिए भी अगर आप यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद एक या ज़्यादा भी लगा सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। यहाँ पे ऑफकोर्स चेंज मैं करूँगा, इस मसूद को इस टीम में शामिल करूँगा, पिछली टीम में एम अली को ले चुका हूँ। अगर बात करें बैटिंग की तो ऑफकोर्स चार बल्लेबाज पिछली टीम में लिए थे, इस बार तीन ही लूँगा, के सिंह को लूँगा, एच सालिक को भी लूँगा और तीसरे यहाँ पर चेंज मैं ज़रूर करूँगा, एन मोहम्मद को इस टीम में शामिल करूँगा। जी हाँ दोस्तों, इनको एक हाथ टीम में कम से कम ज़रूर लीजिएगा, फ़ायदा हो सकता है आपको, अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं, तो इसीलिए मैं यहाँ पर एक चेंज ज़रूर करूँगा। ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे P Dhiman, T U R Rahman और के सुभानी के अलावा भी ए मोहम्मद को भी मैं इस टीम में शामिल करूंगा। इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा खासा रहा है, ज़रूर आप इनके साथ भी जाएंगे तो आपको ये भी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। इसके अलावा गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पर आर वक्कार और आई आई अहमद तो है ही मेरे पास, लेकिन तीसरे जो गेंदबाज है दोस्तों एस जावेद की जगह पे ए इकबाल को मैंने लिया है। परफॉर्मेंस इनका भी ओवरऑल देखेंगे तो अच्छा रहा है, लेकिन पिछले कुछ मैचेस से ठीक ठाक ही रहा है, तो इसीलिए एक ही टीम में मैं इनको लेना चाहता हूँ। फिर फिर भी अगली टीम में मैं ज़रूर कोशिश करूँगा इनको भी ले लूँ वापस। अगर बात करें नेक्स्ट पर क्लिक करने की कि तो कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं, तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ दोस्तों टी यू आर रहमान को। देख सकते हैं दोस्तों सात परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया, इकतालीस परसेंट से ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो के सुभानी को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा, चार पॉइंट चौहत्तर परसेंट लोगों ने इनको भी वाइस कैप्टन बनाया। चलिए दोस्तों प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो आप बात करेंगे तो मैंने कीपिंग से शुरुआत किया है चेंजेस करने की। एम मसूद को इस टीम का विकेट कीपर मैं ले रहा हूँ, एस सालिक को, उसके बाद एन मोहम्मद और यहाँ पे मैं के सिंह को ले रहा हूँ एज अ बैट्समैन। तीन अच्छे खासे बैट्समैन, एक अच्छा खासा कीपर। इसके बाद ऑलराउंडर में पिछली टीम में तीन ही ऑलराउंडर ले पाया था, लेकिन यहाँ पे मैं ती चार ऑलराउंडर ऑलराउंडर्स लूँगा, T U R Rahman, P Dhiman, A Mohammad, K Subhani. तो चार ऐसे ऑलराउंडर है दोस्तों जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको डबल पॉइंट दिला सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी फायदा करा के दे सकते हैं, आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स करा के देंगे ही देंगे। अगर बात करें गेंदबाजी की तो ए इकबाल को लूँगा, आई अहमद को लूँगा, आर वकार को भी इस टीम में शामिल रखूँगा। तो कुल मिला के अगर आप देखेंगे तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बनी है और बढ़िया ही नहीं दोस्तों, ऑफकोर्स इस टीम को भी तो आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ही करना है, मल्टीपल्स के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा ही बेटर रहेंगे। आप पैसे लगाते हैं दोस्तों तो थोड़ा ज़्यादा लगाएंगे तो आपको फ़ायदा भी ज़्यादा होगा। मतलब मेरा कहना यही है कि एक ग्रैंड लीग पर निर्भर मत रहिए, अलग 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 दो तीन तरह की लीग्स लगाइए, बड़ी बड़ी लीग्स, कहीं ना कहीं आप ज़रूर जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग फिक्स कर सकते हैं। और अगर ग्रैंड लीग लगाने के बाद भी अगर स्मॉल लीग भी लगाना चाहे तो ज़रूर इस टीम को भी स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग ऑफकोर्स हंड्रेड percent लगाना है, स्मॉल लीग लगाए या ना लगाए। कैप्टन की बात करें टी यू आर रहमान को मैं इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों। काफ़ी कम लोग हैं जिन्होंने इनको कैप्टन लगाया, इकतालीस परसेंट लोगों ने इनको वाइस कैप्टन लगाने वाले। लेकिन दोस्तों सोचिए अगर इनका परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर हो जाता है हो, हो जाता है तो इकतालीस परसेंट लोगों को एज अ वाइस कैप्टन ये फ़ायदा देने वाले, लेकिन हमें एज अ कैप्टन ये फ़ायदा देने वाले, यानी उनसे भी ज़्यादा हमें ये फ़ायदा देने वाले। तो के सुबानी को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया है। दोनों ऑलराउंडर होने की वजह से हमें ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों में फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन करना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है दोस्तों। और ऐसा नहीं कि ये प्लेयर ख़राब है, दोनों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन कुछ ने ज़्यादा ही बढ़िया कर लिया है, इसकी वजह से इनका किसी इन पर किसी का ध्यान नहीं गया है। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। तो चलिए तीसरी टीम पर चलते हैं। तो यहाँ पे मैं फिर से मसूद के साथ ही जाने वाला हूँ। मुझे लगता है इनका कंसिस्टेंसी थोड़ा बेटर है। हाँ, इन्होंने कम पॉइंट ज़रूर दिए, मतलब हर मैच में थी थर्टी फोर्टी पॉइंट ही दिए, ज़्यादा कभी दिए नहीं है, लेकिन हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करे। तो अगर आप चाहे तो एम अली को भी ले सकते हैं, लेकिन मैं मसूद के साथ जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो के सिंह को लूँगा, एच सालिक को फिर से लूँगा और डब्लू ताहिर को पिछली दोनों टीमों में नहीं ले पाया था, इनको ज़रूर ले लूँगा, ताकि ये भी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करे तो हमारे इस टीम को फ़ायदा हो सके। तो कहीं ना कहीं हमें ऑफकोर्स इनके वजह से कुछ ना कुछ थोड़े चेंजेस ज़रूर करने पड़े हैं दोस्तों, लेकिन हो सकता है ये चेंजेस हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित हो। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो पी धीमान को लूँगा, टी यू आर रहमान को ऑफकोर्स लूँगा और के सुभानी को भी यहाँ पे ज़रूर शामिल कर लूँगा। अगर आप चाहें तो के सुभानी की जगह पे यहाँ पर देख सकते हैं एस नज़ीर बैटिंग में मैं बता रहा हूँ आपको, एस नज़ीर या फिर यू मुश्ताक, ये दो प्लेयर भी आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं सुभानी के साथ जाऊंगा क्योंकि ऑलराउंडर है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा कर सकते हैं। अब मैं एक बात और ज़रूर कहूँगा दोस्तों, मैंने यहाँ पर बी बरसात को इस टीम में या किसी भी टीम में नहीं लिया और इसके अलावा एम असीम को भी मैंने कहीं पे भी नहीं लिया है। परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो इन्होंने सौ से ज़्यादा पॉइंट ज़रूर दिए, लेकिन इन्होंने परफॉर्मेंस के नाम पे कुछ भी खास नहीं किया। दस बारह मैचेस खेले और उन्होंने ये पॉइंट दिए, तो इतना मुझे कुछ खास लग नहीं रहा है, इसलिए अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन मैं इनके साथ नहीं जाऊंगा। गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे मैं गेंदबाजी में चार गेंदबाजों को चूज़ करने वाला हूँ। आर वक्कार को भी लूँगा, आई अहमद को भी लूँगा। अब अगर बात करें तो यहाँ पे आई हुसैन, ए जावेद, ये दो और प्लेइंग इलेवन में है, टी अहमद भी प्लेइंग इलेवन में है, एफ अहमद भी प्लेइंग इलेवन में, लेकिन परफॉर्मेंस इनका कुछ खास नहीं रहा है। इसके अलावा ए इकबाल खान को और एस जावेद को मैं इस टीम में शामिल करूंगा। तो इस तरह से चार ऐसे गेंदबाज ले रहा हूं जिनका परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है और आपको विकेटें लेकर अच्छे खासे पॉइंट भी दिला सकते हैं। तो इसीलिए ये चार प्लेयर मैं इस टीम में शामिल करने वाला हूँ जो गेंदबाजी के रूप में रहेंगे। अगर बात करें फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यहाँ पे मैं और भी थोड़ा हटके करने वाला हूँ। आर वक्कार को देख सकते हैं दोस्तों, zero point eight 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 percent ही लोगों ने कैप्टन बनाया, तो वही तीन पॉइंट पच्चीस परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। इनको मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही ए सालिक को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। इनको आप देख सकते हैं छः परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन और तीन परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने कैप्टन बनाया। तो इसी यहाँ पर थोड़ा हटके कर रहा हूँ दोस्तों मैं इस बार फिर से कुछ ना कुछ हटके करने की सोच रहा हूँ। आप चाहे तो मसूद को या फिर के सिंह को भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसी तरह से रखूँगा। फिर से टीम प्रीव्यू करते हैं तो यहाँ पे एम मसूद को as a vice cap as a captain मैंने, माफ़ कीजिएगा, कीपर मैंने ले लिया। इसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, एच सालिक, डब्ल्यू ताहिर, के सिंह। बात करेंगे अब ऑलराउंडर्स के T U R Rahman, P Dhiman और के सुभानी। गेंदबाजी में मैं इस बार ज़्यादा ऑप्शन लेके जा रहा हूँ, इकबाल को ले रहा हूँ, आई अहमद को ले रहा हूँ, आर वक्कार को ले रहा हूँ, एस जावेद को ले रहा हूँ। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बेहतर है दोस्तों। और मैंने यहाँ पे काफ़ी अलग अलग चेंजेस की है, थोड़े रिस्की चेंजेस है, तो ऑफकोर्स मैं इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। इनफैक्ट आप इन पर इस पर भी दो तीन अगर मल्टीपल ग्रैंड लीग लगा देते हैं तो आपको कहीं ना कहीं ये टीम भी जिता सकती है या फिर अच्छा खासा अर्निंग फिक्स करा के दे सकती है। कुल मिला के अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो आर वक्कार को कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी कम, मतलब zero point eighty eight percent ही लोगों ने इनको कैप्टन बनाया, मतलब एक आध परसेंट ने ही इनको कैप्टन बनाया होगा।
अगर आप इनको बना देते तो उनको और आपको ही फ़ायदा होने वाला है दोस्तों, बाकी जो लाखों प्लेयर है खेलने वाले हैं वो उनको फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो इसीलिए यहाँ पर मैं थोड़ा रिस्क लूँगा और एच सालिक को भी मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ दोस्तों, ये भी काफ़ी खतरनाक है, अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। अगर ये दोनों सक्सेस होते हैं तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता और ज़रूर आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग फिक्स कर सकते हैं। तो कुल मिला के टीम तो काफ़ी अच्छी बनी है, फिर से कहूँगा सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, ये टीम स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा रिस्क है दोस्तों। क्योंकि ग्रैंड लीग में क्या होता है दोस्तों, अगर आपकी टीम ठीक ठाक भी पड़ जाती है तो आपको पैसे कम से कम वापस आ जाते हैं, लेकिन स्मॉल लीग का क्या होता है, अगर आपकी टीम अच्छी नहीं पड़ती तो आपके जो पैसे आपने लगाए वो भी चले जाते हैं। तो इसीलिए मैं स्मॉल लीग के लिए ज़्यादा रिस्क लेने की कोशिश नहीं करता हूँ। कुल मिला के इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। इसके अलावा भी मैंने कुछ और एक दो आपको ऑप्शन बताए थे कैप्टन और वाइस कैप्टन के, वो भी अगर आप करना चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। तो I hope आपको मेरी तीनों टीम और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया है, उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ और अपडेट भी रहती है तो वो उसके बारे में मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।